हमसे हमेशा जोड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तोड़ने के लिए दो बार मंदिर में गुसे लेकिन दोनों बार विफल रहे दान पात्र में रखे हजारों रुपे चोड़ चुरा कर ले गए और सिक्के छोड़ गए सूचना पर कोटवाली पुलिस मंदिर पहुची तथा घटना इस तल को देखा सिसी टीवी फुटेज के आधार पर चोरों की तलाशी शुरू की पुलिस के अनुसार सुबाश चोक में रोड पर जोग माया माता के मंदिर के पास बिती रात को नकाब पोश मंदिर के मुखे गेट का ताला तोड़ कर अंदर गुसा जोग माया देवी के हाथ जोड़ कर पहने आबुशन चुराने लगा लेकिन नकली आबुशन देखकर वहीं बिखेर दिये मंदिर के दानपात्र वत तीजोरी को तोड़ने का प्रयास किया लेकिन दानपात्र के ताले तोड़ गए और तीजोरी का ताला नहीं तोटा मंदिर से बाहर जाकर लोहे का सरिया लाकर तीजोरी के ताले तोड़ने की कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो पाया करीब एक घंटे तक मंदिर परिसर में घुमता रहा मंदिर ट्रस्ट के धनरा सोनी ने कहा कि मंदिर में चोर गुसा और दो ती जोरी तोड़ने की कोशिश की लेकिन तोड़ नहीं पाया दान पात्र तोड़ कर उसमें करीब 45,000 रुपे थे उन्हें चोरी करकर ले गया पुलिस भी मौके पर पहुँची है पुलिस को चोरों के खिलाफ रिपोर्ट दी है करीब 3 साल पहले भी इस मंदिर में चोरी हुई थी उस समय भी जगदंबा को बनाये आबुशन चुरा कर चोर ले गए थे लेकिन 3 दिन में ही पकड़े गए थे और आबुशन भी वापस मिल गए थे मंदिर में असली गेने नहीं थे सारे नकली गेने थे चोरों को भी नकली गेनों का पता लग गया इसलिए चुरा कर नहीं लेकर गए जाग रुप टीवी के लिए बार मेर से ठाकरा राम मेगवाल की रिपोर्ट